मध्य प्रदेश के सिवनी जिले की बंडोल पुलिस ने बाइक चोरी करने वाले तीन चोरों को गिरफ्तार किया है। इनके कब्जे से चोरी की गई तीन बाइक जब्त की गई है। थाना प्रभारी ने बताया है कि 26 अप्रैल को जनता नगर सिवनी निवासी कैलाश कुमार कुशवाहा ने थाना में रिपोर्ट दर्ज कराई थी कि वह शादी पार्टी में केटरिंग का काम करता है। बांकी गांव में शादी समारोह में केटरिंग का काम करने बाइक क्रमांक एम पी बाईस एम सी शून्य आठ छः नौ से आया था। यहां से कोई अज्ञात आरोपी ने उसकी बाइक चोरी कर ली है। इस पर अज्ञात आरोपी के विरुद्ध अपराध पंजीबद्ध कर विवेचना में लिया गया। विवेचना के दौरान 24 जून को मुखबिर से सूचना मिली कि बांकी का राजेश रजक संदिग्ध बाइक लेकर गांव में घूम रहा है। बाइक बेचने के लिए लोगों से चर्चा कर रहा है। इस सूचना पर राजेश रजक को पुलिस अभिरक्षा में लेकर पूछताछ करने पर उसने अपने साथी आनंद भलावी, लोकेश यादव के साथ बांकी, बंडोल व जिला छिंदवाड़ा से अब तक कुल चार बाइक चोरी करना स्वीकार किया। इस पर आरोपी राजेश रजक के साथी आनंद भलावी, लोकेश यादव निवासी कमकासुर थाना लखनबाड़ा को पुलिस अभिरक्षा में लेकर आरोपियों की निशानदेही पर कुल चार बाइक जब्त की गई। आरोपितों को गिरफ्तार कर न्यायालय में पेश किया गया। यहां से जेल वारंट बनाए जाने पर जेल दाखिल कराया गया है।